Iran के विदेश मंत्री ने बड़ा बयान दिया है, वॉर विस्फोटक स्तर पर है, आगे कुछ भी संभव है। यानी सीधे तौर पर Iran की तरफ से धमकी दी जा रही है, नया मोर्चा खुलेगा तो पछताएगा इजराइल, यानी एक और मोर्चा खुल सकता है। महिलाओं और बच्चों की हत्या होती रही है तो हालात नियंत्रण से बाहर होंगे, ये कहा है आमिर अब्दुल्ला हियान ने।
अगली बड़ी खबर आपके सामने, जहां जंग के बीच लेबनान के पी एम की धमकी सामने आई है। लेबनान की एंट्री से जंग और बढ़ेगी, जंग लेबनान तक सीमित नहीं रहेगी, इलाके में अराजकता फैलेगी, ये लेबनान के पी एम की ओर से कहा गया।
बड़ी खबर आ रही है इस वक्त, इजराइल का गाजा पर विध्वंसक हवाई हमला हुआ है। नेत जारिम और अल जैतून को बनाया गया है निशाना। लगातार हवाई हमले कर रहा है इस इलाके पर और ये इलाकों को लगातार दहशत में लाने की कोशिशें जारी है। लगातार हवाई हमले इस इलाके को दहला रहे हैं।
और अगली बड़ी खबर वेस्ट बैंक से आ रही है। जेनिन में इजरायली सैन्य वाहन पर अटैक हुआ है। हमले का सी सी टी वी फुटेज सामने आया है। हमास लड़ाकों ने किया कल रात जबरदस्त हमला, उसकी तस्वीरें सामने आई हैं और हमले का सी सी टी वी फुटेज इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। जेनिन में इजरायली सैन्य वाहन को हमास के लड़ाकों ने कैसे बनाया निशाना, देखिए।
और एक और बड़ी खबर यह कि हमास और लेबनान के खिलाफ अमेरिका ने बड़ा प्लान बनाया है। अमेरिका ने मरीन कोर को भूमध्य सागर में तैनात किया है। ये बड़ा प्लान है जो हमास और लेबनान के खिलाफ है। इजराइल और लेबनान कोस्ट पर मरीन कोर की तैनाती की गई है अमेरिका द्वारा। पहले लाल सागर में तैनात थी अमेरिकी मरीन कोर और अब इन्हें भूमध्य सागर में तैनात कर दिया गया है। हमास और लेबनान के खिलाफ अमेरिका की ये बड़ी घेरेबंदी।
तो किस तरीके से दो मोर्चों पर इस वक्त जंगी तैयारी चल रही है, इसको लेकर जानकारी आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। दो मोर्चों पर जंगी तैयारी को लेकर जानकारी है कि हमास और लेबनान के खिलाफ अमेरिका का ये बड़ा प्लान है। अमेरिका ने मरीन कोर्स को भूमध्य सागर में तैनात कर दिया है। इजराइल और लेबनान कोस्ट पर मरीन कोर्स की तैनाती कर दी गई है। पहले लाल सागर में ये तैनात थे और अब जानकारी ये निकलकर सामने आ रही है कि अमेरिकी नागरिकों से भी लेबनान छोड़ने की अपील कर दी गई है। तो किस तरीके से लगातार यहां पर अलग अलग मोर्चों पर जंगी तैयारी नजर आ रही है, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ lieutenant general K J Singh sir जुड़ गए हैं, डिफेंस एक्सपर्ट। सर, किस तरीके से देखते हैं ये बड़ी जंगी तैयारी को आप?
देखिए सुमेरा, जय हिंद एंड समीर आपके सहयोगी जो इस चैनल पर हैं, धन्यवाद। आ, हालात बहुत नाजुक है, संगीन है। चौबीसवां दिन लड़ाई का चल रहा है, लेकिन ये लड़ाई ऐसी है जो काफ़ी लंबी चल सकती है, क्योंकि अभी ये हाइब्रिड वॉर के दायरे में आ गई है। जैसे टैंक भी इजराइल के जाते हैं तो वो कब्जा करने नहीं जाते हैं, वो रेकीन फोर्स के लिए जाते हैं, अंदर जाकर कुछ टारगेट्स को डिस्ट्रॉय करते हैं और वापस आ जाते हैं सेफ जगह पे। तो इजराइल अभी तक सिर्फ उनको न्यूट्रलाइज करने, उसने सब तरफ से उसको सील कर दिया है गाजा की पट्टी को, और उनका उद्देश्य या उनका ऑब्जेक्टिव ये है कि नॉर्थ गाजा से जितने भी लोग हैं उनको साउथ को ले जाया जाए। इसमें दिक्कत की बात यह है कि इजिप्ट किसी को भी आ, अपने मुल्क में आने की इजाज़त नहीं दे रहा है।
हम्म।
तो इस हाल में आ, हालात इतने नाजुक है कि जो राहत का सामग्री होती है उसकी लूटपाट शुरू हो गई है। तो कहीं ना कहीं जो हमास का कंट्रोल गाजा के नागरिकों पे था वो भी ढीला पड़ता जा रहा है, और ये भी शायद इजराइल की एक
जी, और इस बात के संकेत भी लगातार मिलते नजर आ रहे हैं और इजराइल इस बात का ही फायदा उठाने की कोशिशों में ही है।